हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज भैया एक ऐसा मेथड अपन देखने वाले हैं to find the rank of a matrix, जिसको एक डिफॉल्ट मेथड माना जाता है कि यार अगर क्वेश्चन में जिक्र ना किया हो कि कौन से मेथड का इस्तेमाल करते हुए रैंक ऑफ मैट्रिक्स फाइंड की जाए, तो मोस्टली स्टूडेंट इसी मेथड को यूज़ करते हैं। लेकिन पहले तो इसको समझ लेते हैं आखिरकार ये इकलॉन फॉर्म होता क्या है। अब मैं इसको इकलॉन बोल रहा हूँ, कुछ लोग उसको इचलॉन बोलेंगे, अलग अलग है यार। देखो शब्दों पे मत जाओ, भावनाओं समझो, भावनाओं को समझो। और आज यही भावनाएं जो हैं मैं आप तक पहुंचाने वाला हूं कि आखिरकार ये आखिर चीज़ क्या है। देखो अपने को यार एक मैट्रिक्स दी होगी, मान लीजिए there is one matrix, okay, of let's say order five by five something like that, ठीक है। तो बहुत बड़ी मैट्रिक्स है। अब अगर इसके ऊपर अपन डिटर्मिनेंट जो मेथड है वो यूज़ करके अगर रैंक ऑफ मैट्रिक्स फाइंड करने जाएंगे तो ये बहुत बड़ी और बहुत लेंदी प्रॉब्लम हो जाएगा और ये अननेसेसरीली जो है टाइम खाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम खाएगा। तो फिर क्या किया जाए? तो ऐसे सिचुएशन में Echelon Form, इकलॉन मेथड जो है ये अपने काम आने वाली चीज़ है। लेकिन आखिरकार ये है क्या, ये वाली जो गिवन मैट्रिक्स है इसके साथ करना क्या है ताकि हम अपने रैंक ऑफ मैट्रिक्स तक पहुंच सके बाय यूजिंग दिस मेथड। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे कि आप नाम से समझ सकते हो, Echelon Form, फॉर्म मतलब एक काइंड ऑफ फॉर्म है वो। अब अपने को ये जो मैट्रिक्स ए है इसको इस रिस्पेक्टिव फॉर्म में लाना है and then you have to just see that reduced form of that matrix, जिसको अपन Echelon Form बोलते हैं, उसको सिर्फ देखना है। देखने के बाद कुछ पॉइंट्स कंक्लूड करने हैं और उसके बाद आपका आंसर यानी कि रैंक ऑफ मैट्रिक्स तैयार है। सिंपल सा मामला है, ठीक है। तो यार Echelon Form आखिर होता क्या है, यानी कि उस तक अगर ये मेरे पास मैट्रिक्स गिवन है तो मुझे यहां से वो Echelon Form तक पहुंचना है उसके, तो ये मुझे पता होना चाहिए कि बेसिकली Echelon Form दिखता कैसा है भाई, है कि नहीं, या फिर होता क्या है, तब तो मैं उस तक पहुंच पाऊंगा ना। तो ठीक है यार, चलो अभी मैं जो है बढ़िया सा शुरू करता हूं कि Echelon Form क्या होता है। तो उसकी जो पहली रो है, जो फर्स्ट रो है और ये जो फर्स्ट कॉलम है उसका जो इंटरसेक्शन यानी कि वन कॉमा वन, ये जो पोजीशन है आपकी उस मैट्रिक्स की, उस पे, उस पर्टिकुलर जगह पे, उस लोकेशन पे आपको यहाँ पे वन का आंकड़ा दिखना चाहिए, यूनिटी, बराबर है। इसको अपन लीडिंग वन बोलते हैं। इसको ये क्या होगा आपका, ये शुरुआती जो वन है आपका पहले रो का पहले कॉलम का जो ये पोजीशन पकड़ता है ये आपका वन होना चाहिए। इसके बाद भाई साहब फिर कोई भी आंकड़े हो सकते हैं, it doesn't matter, ठीक है, लेकिन पहला शुरुआत तो वन से ही होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगले पे आते हैं, अगले नेक्स्ट रो पे आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट रो पे ये वाला जहां पे वन है इसके नीचे जीरो होने ही चाहिए, इसके नीचे मतलब यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इसके नीचे जीरो होने ही चाहिए, जीरो मांगते ही हैं, ये बात अपने को समझनी है, ठीक है। अब यही जो मेरी सेकंड रो है, ये जीरो के बाद जो है, जीरो के बाद जो है जीरो भी हो सकता है, या नॉन जीरो भी हो सकता है। बात आपको समझ में आ रही है? लेकिन ये तो जीरो होना ही चाहिए। इसके बाद जो है वो अगले पोजीशन पे, सेकंड नंबर रो के अगले पोजीशन पे, यानी कि सेकंड रो के सेकंड एलिमेंट पे जीरो या नॉन जीरो कोई भी आंकड़ा हो सकता है, पॉसिबल है। लेकिन यहाँ पे भी एक ट्विस्ट है, जीरो हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मान लीजिए अगर यहाँ पे इस पोजीशन में कोई नॉन जीरो है तो वो नॉन जीरो आंकड़ा कौन सा होना चाहिए? It must be one. मतलब कि आपका कोई भी रो जो है इस रिस्पेक्टिव मैट्रिक्स का अगर वो शुरू हो रहा है, उसकी जो शुरुआत हो रही है, it must start with one. मतलब पहले तो कुछ जीरो होंगे, पहले कुछ जीरो होंगे, पहले कुछ जीरो होंगे हर रो के, लेकिन जीरो के बाद जो नॉन जीरो वाला पहला आंकड़ा होगा उस रो में वो वन होना चाहिए। सिंपल है, है कि नहीं? तो जैसे कि अभी इसमें एक जीरो था तो मैंने यहाँ पे वन लगा दिया, अब इस वन के बाद कुछ भी हो सकता है, इट डजेंट मैटर, ठीक है। फिर थर्ड रो पे आते हैं, यहाँ पे जीरो है, मान लीजिए यहाँ पे भी जीरो आ गया, मान लीजिए यहाँ पे भी जीरो है, लेकिन ये तीन जीरो के बाद इस थर्ड रो में अगर कोई नॉन जीरो एलिमेंट आता है तो it should be starting with one, वो वन ही होना चाहिए और उसके बाद फिर कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, इस रो में फोर्थ वाली रो में पाँच जीरो आ गए, और उसके बाद यहाँ पे आपका जो पहला नॉन जीरो जो एलिमेंट होना चाहिए, it should be a leading one, वो आपका वन होना चाहिए, उसके बाद कुछ भी हो सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट वाली बात, यहाँ पे जो ये आप आखिरी रो देख रहे हो, अगर कोई ऐसा है, मान लीजिए अगर कोई ऐसा है रो आपके उस मैट्रिक्स में जिसमें सबके सब जीरो है, every each and every element in that row, जैसे कि ये वाली रो आप देख सकते हो उसमें जीरो है, तो it must be the last row. ये आपको बात समझनी है, वो क्या होनी चाहिए, it must be the last row. तो भैया ये जो भी कुल मिला के आपका बनेगा it would be a echelon form. मतलब आपको मैट्रिक्स ए जो भी दिया होगा उसको आपको कन्वर्ट करना है कुछ ऐसे फॉर्म में, कुछ ऐसा दिखना चाहिए। इन रूल्स को फॉलो करते हुए जो भी फॉर्म आपका जनरेट होगा वो Echelon Form होगा। उसके बाद क्या करना है, ये चलो मैंने जनरेट कर दिया, उसके बाद क्या करना है, आपको सिर्फ देखना है इस मैट्रिक्स को, आपको सिर्फ इस मैट्रिक्स को देखना है। और क्या देखना है लेकिन उसमें कितने number of non zero rows exist करते हैं। मान लीजिए यहाँ पे मेरे पास जो है नॉन जीरो रोज जो है, अभी अगर यही एग्जांपल लूँ, चलो यही एग्जांपल लूँ तो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे चार मेरे नॉन जीरो रो है और एक वाला जो है वो पूरा जीरो है, कंप्लीट जीरो। टोटल मेरे पास पाँच रो है और यहाँ पे चार रो मेरे जीरो हैं, नॉन जीरो है sorry, and only one row is zero. तो इस केस में अपन बोल सकते हैं rank of matrix A is equal to four, simple as that. तो जितने भी number of non zero rows आपके एग्जिस्ट करेंगे आपके गिवन मैट्रिक्स के Echelon Form में, उतना वो आंकड़ा आपका रैंक है of that respective matrix, simple as that.
I hope दोस्तों आपको ये बात समझ में आ गई होगी। इसको और बेहतर तरीके से अपन समझेंगे अगले वीडियो में, जहां पे मैं प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ सॉल्व करके आपको बताऊंगा कि आखिरकार इस फॉर्म तक कैसे पहुंचा जाए, क्या-क्या आपको करना पड़ सकता है और कैसे आप जो है रैंक ऑफ मैट्रिक्स डिटरमाइन करोगे बाय यूजिंग दिस मेथड। हाल फिलहाल अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा, अच्छा लगा होगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज़्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.